हेलो वीवर्स ये हैं नेक्स्ट फेम और आप देख रहे हैं कि अब तक जैनिफर मिस्तरी बंसी वाल ने किनकिन फिल्म और टीवी सीरियल्स में काम किया है जैनिफर ने अपने आक्टिंग करियर की शुरुवाद 2008 से की थी जिसके बाद वो तारक महता का उल्टा चश्मा में रोसन भगवे के करिदार से जानी जाती है तो फिरा यए देखते हैं कि अपने तारक महता का उल्टा चश्मा के बाद किनकिन फिल्म में और टीवी सीरियल्स में काम किया है 2008 से 2013 और 2016 से 2013 तक वो नज़र आई सोनी सबकी शो तारक महता का उल्टा चश्मा में जिसमें उन्होंने रोशन पावे का किर्दार निभाया था फिर 2008 में आई फिल्म हला बोल में भी वो नज़र आई थी फिर 2008 में ही आई फिल्म क्रेजी फोर में भी वो नजर आई थी फिर 2009 में आई फिल्म लग बाई चांस में उन्होंने जुनियर आर्टिस्ट का किरदा निभाया था फिर 2015 में कलर्श की शोर नाग इन सीजन वन में उन्होंने रामिया माथूर का एक अपिसोडिक रोल प्ले किया था फिर 2016 में उन्होंने नजर आई थी फिल्म एरलिफ में जिसमें उन्होंने रीटा का किरदा निभाया था फिर 2021 में वो नज़र आई थी सूपर डांसर में जिसमें वो अज़ा हर सेल्फ गेस्ट अपिरियंस के तोर पे नज़र आई थी फिर 2020 में वो नजर आई थी कौन बनेगा करोड़ पती में जिसमें वो अजह हर सेफ के तोर पर गेस्ट आपिनेस देती नजर आई थी तो ये थेप तक कि जैनिफर मिस्तरी बनसी वाल की टीवी शोज और फिल्म में आपने इन में से कौन से देखे हैं और कौन से रहे आपकी फेवरेट कमेंड करके जरूर बताना और वीडियो पसंद आये हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कना ना भूलें बाकि और प्यासे नवी वीडियो तेखने के ये प्लिस सब्सक्राब और प्रेस बिल इकन